क्या आपको भी टेंस टेंशन लगते हैं? आपका तो नहीं पता, अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे तो बहुत डर लगता था टेंस से। ऐसा लगता था कि ये क्या है, जब से जब मुझे ट्रांसलेशन नहीं आता था, सेंटेंस बनाने नहीं आते थे, टेंस के बारे में पता ही नहीं था, तो अगर सेंटेंस बनाने के लिए दे दिया जाता था तो मैं तो इतनी कंफ्यूज हो जाती थी कि कहाँ इज़ लगाऊँ, कहाँ वोज लगाऊँ, कहाँ has, have, had, do, does, did, will, shall. Oh my god, so much confusion was there in my mind at that time. But जब मैंने इन्हें क्लोजली स्टडी किया तो मैंने सोचा अरे इतना ईजी था ये सब कुछ, क्या मैं ऐसे डर रही थी? तो अगर आपको भी टेंस टेंशन लगते हैं तो घबराइए मत, आज की वीडियो आपके लिए ही है। जितने भी टेंस से रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम है, जितनी भी टेंशन है, जितना भी कन्फ्यूज़न है, वो आज इसी वीडियो में ख़त्म हो जाएगा आपका। और आपको भी लगेगा कि जिस टेंस से जो आपको इतना बड़ा हवा नज़र आता था, इतना डिफ़िकल्ट, इतना कंफ्यूजिंग लगता था, वो कितना ईजी है आपके लिए। Hello everyone, I am Aarti, welcome to my YouTube channel Aarti English classes. अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज हम करने जा रहे हैं टेंस, जो कि मेन बेस माना जाता है इंग्लिश ग्रामर का, ठीक है। तो करें शुरू, ओके लेट्स स्टार्ट टुगेदर। तो देखिए, इतना तो सभी को पता ही होगा कि there are three types of tense, तीन तरह के टेंस होते हैं। फर्स्ट होता है पास्ट, सेकंड होता है प्रेजेंट एंड थर्ड होता है फ्यूचर। तो देखिए, मैंने यहाँ पे हिंदी का कॉन्सेप्ट भी क्लियर किया है आप सभी को, क्योंकि हम अच्छे से जानते हैं कि जब तक हिंदी का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता, हमारी जो मदर टंग है वो हिंदी है, तो जब तक हमें हिंदी नहीं समझ में आती तो आई थिंक हम प्रॉपरली नहीं समझ पाएंगे कि ये, अ, टेंस कैसे होते हैं, क्या होते हैं और कैसे हम इनको कोरिलेट करें अपने डेली लाइफ से। तो देखिए, past tense, present tense and future tense, there are three types of tenses. तो अगर मैं बात करती हूँ पहचान की कि हम किसी भी सेंटेंस को कैसे पहचानें कि कौन से टेंस से रिलेटेड है, तो देखिए आप ये याद कर लीजिए, जिन भी सेंटेंसेस के लास्ट में था, थी, थे आ जाए वो past tense का होगा। फॉर एग्जाम्पल कि वह वहाँ नहीं था, तो लास्ट में क्या आया था, तो इट मीन्स ये past tense का है। अगर जिस जिन भी सेंटेंसेस के लास्ट में है, हूँ, हूँ आ जाते हैं, वो कहलाते हैं प्रेजेंट टेंस के। फॉर एग्जाम्पल इफ आई से मैं पढ़ाती हूँ, अब आप देखिए लास्ट में क्या आया हुआ है, हूँ आया हुआ है, इट मीन्स ये प्रेजेंट टेंस का है। वह एक लड़का है, है आया है लास्ट में, तो क्या व्हाट इज इट, ये प्रेजेंट टेंस का है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं फ्यूचर की, तो फ्यूचर टेंस के लास्ट में गा, गी, गे या फिर होगा, होगी, होंगे सेंड आते हैं। जैसे मैं स्कूल जाऊंगा, तुम किताब पढ़ोगे, वह आज नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे गा, गी, गे पे अगर एंड होता है सेंटेंस, तो वो सेंटेंसेस कहलाते हैं फ्यूचर टेंस के। तो समझ में आ गया होगा आई थिंक इतना आपको कि थ्री पर पास्ट की पहचान होती है थाती थे, यानी कि सेंटेंस अगर थाती थे पे खत्म होता है तो पर, past tense का कहलाएगा, अगर है हूँ हूँ पे खत्म होता है तो प्रेजेंट टेंस कहलाएगा, और अगर गा गी गे पे खत्म होता है सेंटेंस तो वो कहलाएगा फ्यूचर टेंस का।
तो देखिए सेंटेंस को ट्रांसलेट करने से पहले हम पहले हमें ये पहले जान लेना चाहिए कि हमें किन किन टाइप के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करना है। वैसे तो मैं आपको बता देती हूँ there are five types of sentences. First होता है positive, second negative, third interrogative, fourth हो जाता है इंपेरेटिव एंड फिफ्थ हो जाता है exclamatory sentences. There are five type of sentences that we study. But जब हम ट्रांसलेशन सीखते हैं, अभी फ़िलहाल जब हम सारे के सारे प्रेजेंट पास्ट एंड फ्यूचर समझेंगे तो हम केवल यहाँ पे फोर टाइप्स के सेंटेंसेस को सीखेंगे। फर्स्ट पॉजिटिव, जिनको हम अफर्मेटिव भी कहते हैं। तो पॉजिटिव सेंटेंस होते क्या है? अगर मैं सिंपल सा सेंटेंस बोलती हूँ, जैसे कि वह एक लड़का है, ठीक है, वह सुंदर है, वह किताब पढ़ता है, तो ये सारे के सारे सेंटेंस क्या है? अफर्मेटिव है, पॉजिटिव सेंटेंस है। दूसरे टाइप के सेंटेंस हो जाते हैं निगेटिव। निगेटिव का मतलब है नोट। जिन भी सेंटेंसेस में नोट आ जाएगा वो सेंटेंस कहलाते हैं निगेटिव, वो हम यहाँ पे बनाने सीखेंगे। थर्ड होता है इंटरोगेटिव। इंटरोगेटिव को जिनको हम हिंदी में कहते हैं प्रश्नवाचक, ऐसे सेंटेंसेस जिनमें क्वेश्चन पूछा जाता है। अब अब क्वेश्चन पूछने के भी दो तरीके होते हैं। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस की अगर मैं बात करती हूँ तो इंटरोगेटिव सेंटेंसेस टू टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट टाइप होता है स्टार्ट्स विद हेल्पिंग वर्ब, जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट हो जाते हैं। अगर मैं हिंदी की बात करती हूँ तो ये वाले सेंटेंस क्या से स्टार्ट होता है? फॉर एग्जाम्पल, क्या तुम पागल हो, क्या तुमने काम कर लिया, क्या तुम आज आओगे? तो ऐसे सेंटेंस जो क्या से स्टार्ट होते हैं वो कहलाते हैं फर्स्ट टाइप के इंटरोगेटिव। और अगर ये क्या वाले सेंटेंस होते हैं तो इनको जब हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं तो हम हेल्पिंग वर्ब का यूज स्टार्टिंग में करते हैं। वो मैं आगे बताऊंगी, डोंट वरी। अभी पहले हिंदी का कॉन्सेप्ट आप देख लीजिए। सेकेंड टाइप का इंटरोगेटिव होते हैं क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट होने वाले। क्वेश्चन वर्ड्स क्या होते हैं? Why, who, where, whom, whose, ठीक है, ये सारे के सारे क्वेश्चन जिनको हम हिंदी में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, किसने, ये सारे के सारे जो वर्ड होते हैं क्वेश्चन वर्ड्स कहलाते हैं। तो ऐसे सेंटेंस जो क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट होते हैं, तो ये दोनों की दोनों चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपको अपने माइंड में रखनी है कि इंटरोगेटिव सेंटेंस जब भी हम इनके रूल करेंगे तो हम दोनों टाइप के रूल करेंगे साथ में। फर्स्ट हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होने वाले, सेकंड क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट होने वाले। तो ये मैंने आपको बता ही दिया कि अगर सेंटेंस क्या से स्टार्ट होता है तो वो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करते हैं हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते वक्त, और अगर क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस के बीच में आए हुए होते हैं तो जब हम उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं तो वो हम स्टार्टिंग में ही लिख देते हैं। तो यह एक हम करने जा रहे हैं इंटरोगेटिव। फोर्थ टाइप हम करने जा रहे हैं इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव, यानी कि सेंटेंस इंटरोगेटिव भी होगा एंड निगेटिव भी होगा। जैसे क्या तुमने काम पूरा नहीं किया, तो देखो क्या भी क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है, इसमें नोट भी यूज हुआ है, नहीं भी आया है, ठीक है। क्या तुम वहां नहीं जाओगे, तो क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है एंड नहीं भी यूज है। तो इस टाइप के सेंटेंस कहलाते हैं इंटरोगेटिव प्लस निगेटिव। तो जब हम ये टेंस सीखेंगे, पास्ट टेंस के सेंटेंस बनाने सीखेंगे, प्रेजेंट टेंस के बनाने सीखेंगे, फ्यूचर के बनाने सीखेंगे, तो हम ये फोर टाइप के सेंटेंस ही बनाने सीखेंगे वहां पर। क्लियर इतना? चलिए इसका पास्ट का पॉजिटिव रूल देख लेते हैं। Subject plus was plus object, ठीक है। तो वॉज हेल्पिंग वर्ब होते हैं। बस अगर कोई आपसे ये पूछे कि past tense की हेल्पिंग वर्ब बताइए, simple past tense की, तो आपको क्या कहना है, वॉज वर। वॉज वर इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है और वॉज लगता है सिंगुलर नंबर के साथ में एंड वर लगता है प्लूरल नंबर के साथ में, ये ध्यान रखिएगा। तो ये स्ट्रक्चर हो गया है इसका, subject plus was were plus object, ठीक है। इसी ये एग्जाम्पल हमने लिख लिया है यहाँ पे, ही वॉज इंटेलिजेंट, वह बुद्धिमान था। दे वर क्लेवर, वे कैसे थे, क्लेवर थे। मैंने कहा that was a box, वह एक बॉक्स था। तो इस तरीके से बहुत सारे सेंटेंस हम बना सकते हैं। अब चलते हैं इसके निगेटिव रूल पे। निगेटिव रूल में देखिए आपको क्या करना है, नोट जो है ना वो हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद में आता है, इस बात को माइंड में सेट कर लीजिए, कहीं भी नहीं होगा वो हेल्पिंग वर्ब की रिक्वायरमेंट होती है नोट को लिखने के लिए, और हेल्पिंग वर्ब ऑलरेडी हमारे पास है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट आ जाता है। तो ये रूल बन गया हमारा subject plus was plus not plus object. इसी तरीके से इसके एग्जाम्पल हमने ये दोनों एग्जाम्पल को निगेटिव बना दिया है। यहाँ पे ही वॉज इंटेलिजेंट था, हमने ये कर दिया he was not intelligent, they were clever positive था, ये निगेटिव हो गया, they were not clever. I think समझ में आ गया। चलिए इंटरोगेटिव सेंटेंस देखिए इसका। तो इंटरोगेटिव सेंटेंस को मैंने स्टार्टिंग में ही बता देता कि दो टाइप्स के इंटरोगेटिव सेंटेंस हम करेंगे। फर्स्ट होते हैं हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होने वाले एंड सेकंड होते हैं क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट होने वाले। अब बात यह है कि हिंदी में वॉज वर कहाँ पे यूज़ करेंगे सेंटेंस के स्टार्टिंग में। देखिए जब भी कोई सेंटेंस क्या से स्टार्ट होता है, तो अगर आपने देखा कि सेंटेंस क्या से स्टार्ट हो रहा है, जैसे क्या वह पागल था, क्या तुम स्कूल नहीं गए थे, ठीक है, आ, क्या तुम वहाँ से आ गए थे, तो किससे स्टार्ट है, क्या से स्टार्ट है। तो अगर सेंटेंस क्या से स्टार्ट है तो समझ लीजिएगा उस टेंस की हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में आएगी। तो सेम यहाँ पे वही है, वॉज वर स्टार्टिंग में आ जाएगी। देखिए स्ट्रक्चर देखिए, पॉजिटिव सेंटेंस में subject plus was plus object, negative sentence में क्या चेंज आया, बस कुछ भी चेंज नहीं आया, बस हेल्पिंग वर्ब के बाद हमने नोट को यूज किया। इंटरोगेटिव में देखिए, इंटरोगेटिव में मैंने क्या बताया कि अगर इंटरोगेटिव फर्स्ट टाइप होता है तो हम हेल्पिंग वर्ब को स्टार्टिंग में निकाल देते हैं। तो अगर मैं यहीं की बात करूं तो हम इन दोनों को स्टार्टिंग में लिख देंगे सब्जेक्ट से। तो रूल क्या बन गया हमारा, was were plus subject plus object. रटना नहीं है, बस आप स्ट्रक्चर में कैसे चेंजेस आते जा रहे हैं वो आपको नोट करना है। तो ये वॉज वर जो कि यहाँ पे थे सब्जेक्ट के बाद में, जब हम इंटरोगेटिव फर्स्ट बनाएंगे तो ये वॉज वर स्टार्टिंग में आ जाएंगे, after that subject and then object. तो क्या सेंटेंस बन जाएगा, सेम एग्जाम्पल को हमने ले लिया है, वॉज ही इंटेलिजेंट, क्या वह बुद्धिमान था, वर दे क्लेवर, क्या वे चालाक थे, ठीक है, सेम सेम ही एग्जाम्पल को हमने ले लिया है। नेक्स्ट देखिए second question word, question word ही स्टार्टिंग में आ जाएंगे, यानी कि कोई भी वर्ड आ गया, कब, क्यों, कहाँ, कैसे, किसने, कोई भी अगर आया हुआ है तो उनको हम स्टार्टिंग में लिखेंगे। और जो पहले वाला रूल था as it is same to same यहाँ नीचे रिपीट करेंगे। देखिए अगर मैं यहाँ पे इन क्वेश्चन वर्ड्स को हटा देती हूँ, देखिए हमारा रूल क्या बना, was were plus subject plus ऑब्जेक्ट। यहाँ पे क्या रूल था हमारा, सेम ही तो रूल था, was were plus subject plus object. देखिए ध्यान से देखिएगा इस स्ट्रक्चर को, वॉज वर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, यहाँ पे भी वॉज वर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट। बस आपको क्या करना है, अगर आपको लग रहा है कि इंटरोगेटिव सेकंड है हमारे पास में, तो आपको क्या करना है, जो क्वेश्चन वर्ड्स है उनको स्टार्टिंग में लिख देना है। तो रूल हमारा बन गया question words plus was were plus subject plus object. Hope ये समझ में आ गया होगा आपको। नहीं आया है ना तो आप वीडियो को दोबारा देखिए इसको, क्योंकि यही सारा पैटर्न, जितने भी सारे सेंटेंस हम करेंगे, जितने भी सारे टेंस करेंगे, यही पैटर्न फॉलो होगा। अगर यहाँ पे आपको ये पैटर्न समझ में आ गया ना तो समझ लीजिए कि आपको सारे टेंस ईजी लगने वाले हैं। ठीक है, तो question word was were plus subject plus object. चलिए तो एग्जाम्पल हमने ले लिया यहाँ पे, देखिए हु वॉज ही, वह कौन था। ठीक है, तो हु स्टार्टिंग में आ गया, क्वेश्चन वर्ड स्टार्टिंग में आ गया, after that helping verb and then subject. Who was he, वह कौन था। वेयर वर यू, तुम कहाँ थे, तो वेयर क्वेश्चन वर्ड हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गई एंड देन सब्जेक्ट हो गया, where were you. Okay, I think समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। तो इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव में क्या करना है, सारा का सारा रूल सेम रहना है, बस सब्जेक्ट के बाद नोट चला जाएगा। अगर सिंपल निगेटिव की बात करते हैं तो सिंपल निगेटिव में वॉज वर के बाद नोट जाता है, लेकिन जब भी इंटरोगेटिव प्लस निगेटिव सेंटेंस आपके सामने आएगा तो समझ लेना कि सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब जानी है। तो सेम यहाँ पे हमने पहले क्वेश्चन वर्ड्स लिख दिए, वॉज वर लिख दिया, सब्जेक्ट लिख दिया, नोट एंड देन ऑब्जेक्ट। अब देखिए दोनों तरीके के एग्जाम्पल मैंने आपको दिए है, फर्स्ट इंटरोगेटिव का भी एंड सेकेंड इंटरोगेटिव का भी। ये हो जाएगा वॉज ही नॉट इंटेलिजेंट, क्या वह इंटेलिजेंट नहीं था। Next why were they not there, वे वहां पर क्यों नहीं थे। इस तरीके से बहुत सारे सेंटेंस और भी बन सकते हैं। आप अपने आप हिंदी में सेंटेंस लिखिएगा, आप उनको प्रैक्टिस कीजिएगा इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की। तो इस तरीके से पूरा का पूरा पास्ट था। अब जब आप इसका प्रेजेंट सीखोगे ना और फ्यूचर सीखोगे, आप कहोगे अरे ये तो बहुत ईजी है, लेकिन क्या क्यों ईजी हो जाएगा ये सब कुछ आपके लिए, जब, जब आप को रूल के पैटर्न में क्या-क्या चेंजेस आए, जब आप उन चेंजेस को अच्छे से समझ लोगे ना तो सारे के सारे रूल ईजी है आपके लिए। तो चलिए इसका प्रेजेंट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने पहले भी आपको बताया था कि बस आपको स्ट्रक्चर लर्न करना है। स्ट्रक्चर क्या है, रूल सेम है। देखिए वहाँ पे क्या था कि सब्जेक्ट के बाद वॉज वर था, यहाँ पे चूंकि हमें पता है कि प्रेजेंट टेंस की हेल्पिंग वर्ब इज आर एम होती है, ठीक है, इस, इसको ध्यान रखिएगा। पास्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है was were and present tense की हेल्पिंग वर्ब होती है इज आर एम, ठीक है। तो सेम टू सेम रूल वही रहने वाले हैं, जो पास्ट में था वो ही सेम रूल रहने वाले, बस हेल्पिंग वर्ब में चेंज आएंगे। जैसे is R M, sorry subject plus is R M plus object, ठीक है। वहाँ पे क्या था, subject plus was were plus object था। निगेटिव में क्या हो गया, subject plus is R M plus not. वहाँ पे भी मैंने बताया था कि वॉज वर के बाद नोट लग जाएगा, यहाँ पे भी सेम इज आर एम के बाद में नोट आ गया। अब वहाँ पे जो फर्स्ट टाइप का इंटरोगेटिव था, क्या था वहाँ पे, वॉज वर स्टार्टिंग में आ गए थे, यहाँ पे इज आर एम स्टार्टिंग में आ गए हैं। तो is R M subject plus object, ठीक है, सेम टू सेम वही है, देयर इज नो चेंज, बस हेल्पिंग वर्ब उठाकर दूसरी जगह पे रख दी गई है, या फिर हेल्पिंग वर्ब चेंज हो गई है।
ये क्वेश्चन वर्ड्स हो गए, यहाँ पे is R M आ गया, यहाँ पे सब्जेक्ट देन ऑब्जेक्ट फिर अगेन वही question words after that is are am subject and subject के बाद not and then object same example आप देख लीजिए negate positive I am tall ठीक है? ही इज़ ऑनेस्ट पॉजिटिव मैं लंबा हूँ या मैं लंबी हूँ ही इज़ ऑनेस्ट वह ऑनेस्ट है। सेम अगर इसका निगेटिव बनेगा तो यहाँ पे नोट आ जाएगा I am not tall he is not honest ठीक है? अगर हम इसका इंट्रोगेटिव बनाए तो is R M को स्टार्टिंग में लगाए तो यहाँ पे आई के साथ एम लगता है तो ये हो जाएगा am I tall is he honest जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए look at this am I tall is he honest second अगर हम टाइप का देखते हैं इंटरोगेटिव सेम यहाँ पे वही रूल फॉलो हो जाएगा। Why am I tall same to same यही हो जाएगा, इससे पहले इंटरोगेटिव वर्ड आ जाने हैं। Why am I tall who is he who is honest ठीक है? Next am I not tall interrogative plus negative why is he honest तो आई थिंक इतना इजी है ये, अगर आपको एक बार रूल समझ में, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके रूल बहुत इजी है। अगर आप एक बार पैटर्न को समझ जाते स्ट्रक्चर को समझ जाते हो तो बहुत ही इजी है करना। क्या कहाँ पे जाना है सब्जेक्ट कहाँ पे जाना है नोट कहाँ पे जाना है हेल्पिंग वर्ब कहाँ पे जाना है ऑब्जेक्ट कहाँ पे जाना है, बस। इन, इसको अपने माइंड में रखिए, बस और टेंस कुछ भी नहीं है। तो ये हमने पास्ट किया है एंड प्रेजेंट कर लिया है हमने। फ्यूचर हम यहाँ पे नहीं करेंगे। जब हम पार्ट्स ऑफ़ टेंस पढ़ेंगे indefinite continuous perfect perfect continuous वो सारे के सारे पढ़ेंगे, तब वहाँ पे हम फ्यूचर इंडेफिनिट को पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि जितने भी सारे सेंटेंसेस मैंने आपको कराए अभी तक, इनमें ऑब्जेक्ट यूज़ हुआ है और ऑब्जेक्ट के में भी क्या हुआ है? ऑलमोस्ट इनमें एडजेक्टिव यूज़ हुआ है। लेकिन जब हम पार्ट्स ऑफ़ टेंस करते हैं तो उनमें वर्ब आती है। तो इस तरीके से फ्यूचर इंडेफिनिट मैं यहाँ पे नहीं करा रही सिंपल फ्यूचर नहीं करा रही हूँ। क्यों? क्योंकि उसमें मेन वर्ब आ जाएगी और ये जो स्ट्रक्चर है, ये मेन वर्ब का स्ट्रक्चर नहीं है। तो उसको हम वहीं पे कवर करेंगे जब हम टेंस के पार्ट्स करेंगे, ठीक है? तो आज की वीडियो बस इतने ही। होप आपको ये सारा का सारा समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye take care and stay healthy.